मा चंद्रगंटा की कथा अल नवरात्री के तीसरे दिन माता चंद्रगंटा की पूजा आराधना करने से जीवन के सभी कश्क शन्भर में दूर हो जाते हैं मान्यता है कि चंद्रगंटा माता का वरत कथा पढ़ने से बुरे ग्रहों के प्रभाव खत्म हो जाता है नवरात्री के तीसरे दिन देवी चंद्रगंटा की पूजा आराधना की जाती है देवी चंद्रगंटा भक्तों की दुख और परेशानियों को दूर करती हैं भैसे मुक्ती और शत्रुओं का नाश करने के लिए चंद्रगंटा की आराधना करनी चाहिए नवरात्री हिंदूओं का विशेश पर्व होता है। नवरात्री के नौ दिनों तक आदिशक्ती नव दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती हैं। नव दुर्गा की पूजा आराधना सच्चे मन से करने से व्यक्ती की परेशानिया, शत्रु का भैस भी दूर हो जाते हैं। नवरात्री के तीसरे दिन चंद्रगंटा माता की पूजा आराधना की जाती है। चंद्रगंटा की पूजा करने से अशुप ग्रेह के बुरे प्रभाव खत्म हो जाते हैं। माता के सिर पर अर्ध चंद्रमा और मंदिर के घंटे लगे रहने के कारण देवी का नाम चंद्रगंटा पढ़ा है। माता चंद्रगंटा अपने वहन सिंग पर उठकर अपने दस भुजाओं में खडग, तलवार धाल, गधा, पास्ट, त्रिशूर, चक्र और धनुशलिये मुस्कुराती मुद्रा में दिखाई देती हैं। हिंदू शास्त्र के अनुसार जब देवताओं और असुरों के बीच लंबे समय तक युद्ध चल रहा था तब असुरों का स्वामी महिशासुर ने देवताओं पर विजय प्राप्त कर इंद्र का सिंगासन छीन लिया और खुद स्वर्ग का स्वामी बन बैठा। इसे देख कर सभी देवताओं काफी दुखी हुए। स्वर्ग से निकाले जाने के बाद सभी देवताओं इस समस्या से निकलने के लिए त्रिदेव ब्रामह, विश्नु और महेश के पास गए। वहाँ जाकर सभी देवताओं ने असुरों के किये गए अत्याचार और इंद्रत, चंद्रमा, सूर्य, वयू और अन्य देवताओं के सभी छीने गए अधिकार के बारे में भगवान को बताया। देवताओं ने भगवान को बताया कि महिशासुर के अत्याचार के कारण स्वर्ग लोग तथा पृत्वी पर अब विच्चरन करना असंभव हो गया है। तब ये सुनकर ब्रह्मा, विश्नु और भगवान शिव शंकर अत्यंत क्रोधित हो गए। उसी समय तीनों भगवान क मुख से एक उर्जा उत्पन हुई। देवतागनों के शरीर से निकली हुई उर्जा भी उस उर्जा से जाकर मिल गई। यह उर्जा दसों दिशाओं में व्याप्त होने लगी। तब ही वहाँ एक कन्या उत्पन हुई। तब शंकर भगवान ने देवी को अपना त्रिश सूर्य ने अपना तेज, तलवार और सवारी के लिए शेर प्रदान किया। तब देवी सभी शास्त्रों को लेकर महिशासुर से युद्ध करने के लिए युद्ध भूमी में आ गई। उनका यह विशाल का रूप देखकर महिशासुर भय से काम पुठा। तब महिशासु अपनी सेना को मा चंद्रघंटा के पर हमला करने को कहा। तब देवी ने अपने अस्त शस्त से असुरों की सेनाओं को भर में नश्ट कर दिया। इस तरह से मा चंद्रघंटा ने असुरों का वद करके देवताओं को अभयदान देते हुए अंतरध्यान हो गई। बोलो ज वे माता दी दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले